इन्होंने फैसला किया और फैसला पहले किया मुझे मरवाने का। चार लोगों ने बंद कमरे में फैसला किया मुझे मरवाने का। मैं टीवी पे जाके लोगों को बताया कि उन्होंने फैसला किया।
दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी घटना घट चुकी है। ठीक शिंजो आबे की तरह एक और एक्स प्राइम मिनिस्टर की जान पर खतरा बना। शिंजो आबे को मारने के लिए तो एक गनमैन था, लेकिन Imran Khan को मारने के लिए दो गनमैन मौजूद थे। मतलब कुछ भी हो जाए, बस Imran Khan बचना नहीं चाहिए। और सबसे अजीब बात जो इस पूरे मुद्दे में सामने आई है कि Imran Khan कह रहे हैं कि मुझे तो ये पहले से ही पता था और ये भी पता था कि कौन तीन लोग हैं जो मुझे मरवाना चाहते हैं। मैंने जनता को ये पहले से ही बता भी दिया था। आप उनकी ये वीडियो क्लिप देखो।
Happened. I predicted this almost six weeks ago when they first uh, accused me. A video film was made accusing me of. So this was, again, it's on record. Uh, the whole script I, I announced in a public, two public rallies. Uh, and that's what happened. That's what they did.
अब दो सबसे बड़े सवाल जो खड़े हो जाते हैं कि अगर सच में Imran Khan को पता था तो फिर कुछ किया क्यों नहीं, और दूसरी चीज कि क्या ऐसे ही हर बड़े नेता को मार दिया जाएगा? और अगर उनकी ही जान सेफ नहीं है और कार्रवाई नहीं हो रही है तो आम जनता तो क्या ही है फिर। और ये आम जनता वाला मुद्दा इतना बड़ा मुद्दा है कि अब आप जो ये नेक्स्ट क्लिप सुनने जा रहे हो उसे सुनकर आप अपना सर पकड़ लोगे।
Here me, the ex-prime minister, the head of the biggest party in Pakistan, my government is in control in the biggest province in Punjab where this attempt took place. Do you know I could not get a case registered against these three important people, and only because one of them was this intelligence officer. I couldn't do it because they are so powerful that the police would not register my case. So just imagine what a common man, man goes through this in this country. When he comes against the powerful, you're helpless.
दोस्तों देखो कि कायदे से तो उन कल्प्रिट्स के प्लान के अनुसार इस वक्त Imran Khan मरे हुए होने चाहिए थे और पूरे पाकिस्तान की जनता को ये बोलना शुरू कर देना था कि Imran Khan ने तो पहले से ही सबको बता दिया था कि कौन उनकी जान के पीछे पड़ा हुआ है। लेकिन अब जब Imran Khan जिंदा है और वो चाह रहे हैं कि केस रजिस्टर हो, तो केस तक नहीं रजिस्टर हो रहा है, मतलब उनके मरने की वेट हो रही है। तो आप समझ लो आम जनता का क्या ही है। और आप ये समझो कि इंडिया और पाकिस्तान में जनता की स्थिति लगभग लगभग एक जैसी हो रखी है।
Islamabad High Court Chief Justice Amir Farooq has said that as per intelligence report, there were fears of another attack on the former Prime Minister Imran Khan. Imran Khan's life is still under threat. That's what Abhishek Jha, my colleague, is reporting. And there is a fear of second attack or an assassination attempt that may happen on the ousted Prime Minister of Pakistan. That.
जब इतने बड़े आदमी के कहने पर भी कार्रवाई नहीं हो रही है तो आम जनता का नंबर तो दूर दूर तक नहीं आता है।
और दोस्तों, imrankhan का जो ये इंटरव्यू है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि इतनी डिटेल में खुद किसी पॉलिटिशियन ने सारी चीज़ें नहीं बताई हैं कि कितना एक्सट्रीम वायलेंस और ब्रूटैलिटी हम सबको घेरे हुए है। अब आप ये मई 2022 का Golden Flower सेशन के दौरान जो व्याख्यान दिया गया वो सुनिए। शिंजो आबे के साथ जो हुआ और उसके बाद imrankhan पर जो मर्डर अटेम्प्ट हुआ, जो एग्जैक्टली ऑर्डर बताया जा रहा है, एग्जैक्ट उसी ऑर्डर में हुआ है। आप ये कंपैरिजन देखिए मई 2022 और नवंबर 2022 का।
उन सारे लीडर्स का मर्डर हो गया। और ये मर्डर करवाया जाता है इकोनॉमिक हिटमैन्स के जरिए। उन ऐसे कुछ लोग असाइन कर रखे हैं इन्होंने पूरे वर्ल्ड में। वैसे इकोनॉमिक हिटमैन नाम के कुछ लोग होते हैं। ये किसने बताया इकोनॉमिक हिटमैन के बारे में? ये सीआईए ने खुद डिक्लेयर करा है। जैसे इंडिया में आरटीआई होता है, वैसे ही वहां पे फ्रीडम टू इंफॉर्मेशन एक्ट होता है।
So, but he was a very professional shooter. You know, he shot with this automatic. If you, I have done pistol shooting, and if you shoot, uh, it on automatic, it's very difficult unless you're used to it, uh, to control it because it goes up. But he had complete control, so he was a trained guy.
सबसे पहले उनके पास होता है कि देश की सरकार को गिरवा दो। अगर देश की सरकार नहीं मान रही तुम्हारी बात तो सरकार गिरा दो।
What was expected was that our party would just fall, fall, fall apart.
सरकार कैसे गिराई जाती है? सरकार गिराई जाती है आईएफसीएन नेटवर्क बनाया है पॉइंटर इंस्टीट्यूट ने, तो आईएफसीएन नेटवर्क के द्वारा ये मीडिया कंट्रोल कर लेते हैं। तो अब अगर मीडिया उनके हाथ में आ गई तो मीडिया की मदद से किसी भी सरकार को गिराना बहुत ईजी है।
Uh, an agency produces this video which accuses me of, uh, blasphemy. Then this journalist, Waqar Sethi, who, who's linked with these agencies, comes up with this, uh, uh, another video saying how I had, uh, offended the religious sentiments of the people. Then the ruling party information minister, along with the daughter of the former prime minister, Maryam, uh, Safdar, they then go on television and saying how I have upset the sentiments of the people.
सरकार गिराना मीडिया के द्वारा काफी संभव है। और अगर मीडिया के द्वारा सरकार नहीं गिरी, जैसे लीबिया नहीं गिरा था गद्दाफी, तो गद्दाफी ने इतनी प्रॉस्पेरिटी कर दी थी उस देश में, तो फिर क्या है, फिर उनके पास एक टीम होती है, जैकाल्स बोलता है, बोला जाता है उन्हें। तो जैकाल्स का काम होता है, वो हिटमैन्स होते हैं, सीधे मर्डर करना, उन लीडर्स का मर्डर करना।
अब आप नेक्स्ट चीज समझो कि सारे के सारे नेताओं की जान इतने खतरे में होती है कि ये समझने के लिए हमारी टीम ने एक छोटी सी लिस्ट प्रिपेयर करी है, क्योंकि असली वाले जो एलीट्स हैं, जैसे कि world economic forum, W H O, world bank, W T O, उन पर तो एलीट्स वाले रूल्स भी लागू नहीं होते हैं। इनफैक्ट उन पर कोई भी रूल्स लागू नहीं होते हैं।
तो देशों के प्रधानमंत्री भी असली एलीट नहीं होते हैं। इस पूरी दुनिया का सिस्टम आप इस एक डायग्राम से समझो कि सबसे ऊपर जो बैठे हुए हैं, वो सारे के सारे ग्लोबल एलीट्स हैं, जैसे कि World Economic Forum W H O U N W T O और इनके साथ ही दो सी आई ए ये सारे ग्रुप्स अपने ओपिनियंस को देशों पर थोपते हैं एक टूल के ज़रिए, जिसका हार्डवेयर है मनी और उसका सॉफ्टवेयर है वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ। अब देशों की सरकारें ये सारे ओपिनियंस आम जनता पर थोपती है। अब जितनी दुविधा में आम जनता है ना, उतनी ही दुविधा में ये देश के लीडर्स भी होते हैं। ऐसा कोई बड़ा नेता नहीं है जो ड्यूपॉन्ट, मोनसेंटो और फार्मास्यूटिकल्स कितना बड़ा स्कैम है वो ना जानता हो। लेकिन अगर देश का नेता इनकी बात नहीं मानते हैं तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उनका मर्डर हो जाता है या फिर तख्ता पलट हो जाती है हिटमैन्स और जैकाल्स के ज़रिए। और ये जो हायरार्की आप देख रहे हैं ना, ये हायरार्की तो खुद वो हिटमैन्स अपनी ही किताबों में, अपनी बुक्स में लिख लिख कर लोगों को बता रहे हैं कि हाँ हम ये करते हैं। खुद सीआईए बताता है अपने डॉक्यूमेंट्स को डीक्लासीफाई करके और वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप सबको पकड़ा भी देता है। अगर आप कभी ड्यूपॉन्ट की जो केस स्टडी है वो देख लोगे कि कैसे उसका कैंसर कॉजिंग केमिकल टेफ्लॉन आज हर इंसान के शरीर में मौजूद है, जबकि हर कोर्ट केस में नतीजा आया है कि हाँ इससे कैंसर होता है, जिस कारण ड्यूपॉन्ट करीब 700 मिलियन डॉलर के कॉम्पनसेशन दे चुका है। उसके बाद भी सरकार ड्यूपॉन्ट के आगे घुटने टेक चुकी है, क्योंकि सरकार पैसों से चलती है, आपके सेहतमंद होने से थोड़ी चलती है। दूसरा, अगर आप मोनसेंटो की केस स्टडी देख लोगे जिसमें हर कोर्ट केस में नतीजा आया कि हाँ मोनसेंटो के राउंड अप से कैंसर होता है और वो 10 बिलियन डॉलर के कॉम्पनसेशन क्लेम्स भर चुकी है। तीसरा, अगर आप सीआईए के डॉक्यूमेंट्स पढ़ लोगे जैसे ग्वाटेमाला में उन्होंने क्या किया, ऑपरेशन कॉन्डो, एजेंट ऑरेंज का केस देख लोगे, operation Popeye, M K ultra, operation sunshine, operation Gladio. चौथा, अगर आप जियो इंजीनियरिंग और केम ट्रेल्स के बारे में पढ़ोगे। पांचवा, अगर आप ग्लाइफोसेट के बारे में पढ़ोगे। छठा, अगर आप जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड के बारे में पढ़ोगे। और सातवां, अगर आप फार्मास्यूटिकल्स की एक ही बुक पढ़ लोगे, डेथ बाय मेडिसिन। आठवां और आपका फेवरेट फाइव जी के खुद इन्हीं लोगों के रिसर्च पेपर पढ़ लोगे। तो ये सारी चीजें पढ़ोगे तो आपको ये चीज क्लियर हो जाएगी कि आम जनता का असली दुश्मन कौन है। और पढ़ना कहाँ से है? इन्हीं की वेबसाइट से, इन्हीं के ऑफिशियल सोर्सेज से। क्योंकि जिस तरह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एजेंडा जा रहा है तो वक्त आ चुका है, आपको ये सारी चीजें रटी हुई होनी चाहिए। इन सारे इवेंट्स पर हम पिछले दो सालों से वीडियोस बनाते हुए आए हैं, क्योंकि ये सारी चीजें अब एक लार्जर पिक्चर में देखने का वक्त है। क्योंकि ये नॉर्मल बात नहीं है कि ऐसे चलते फिरते मर्डर हो जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर्स के। कंक्लूजन हम डिस्कस करते हैं कि आप ये देखो कि सीआईए जो है वो डायरेक्टली या चाहे इनडायरेक्टली आज 2022 में लगभग लगभग हर देश की पॉलिटिक्स में घुस चुका है। हर देश में किसी ना किसी पार्टी को वो इन्फ्लुएंस करता है, फंड करता है, उन्हें सपोर्ट करता है।
बहुत सारे नेताओं के मर्डर तो सीआईए खुद एक्सेप्ट कर ही चुका है कि हाँ हमने मारा है। और बचे हुए कुछ नेताओं के मर्डर में दिख तो रहा है कि हाँ डायरेक्टली सीआईए इन्वॉल्व है, लेकिन फिर भी उन्हें कुछ कह ही नहीं सकते, क्योंकि शायद हम उन्हीं के मुंह से सुनने का वेट कर रहे होते हैं। और एडवर्ड स्नोडेन और जूलियन असांज ने तो अपना जीवन खतरे में डालकर ये सारे डॉक्यूमेंट्स जनता को पेश कर ही रखे हैं। और दोस्तों, ये जो imrankhan के साथ हुआ, इसमें बहुत संभावना है कि सीआईए इन्वॉल्व हो। चाहे पहली नज़र में लग रहा है कि ऑपोजिशन ने करवाया है, क्योंकि जब आप उसामा बिन लादेन का पूरा केस पढ़ते हो, सिर्फ ये नहीं कि वो आतंकवादी है, जब आप पूरा केस पढ़ते हो और जब आप सद्दाम हुसैन का पूरा केस पढ़ोगे और जब आप ऑपरेशन ग्लैडियो पढ़ोगे, तो आपको पूरा खेल क्लियर कट समझ आएगा कि सीआईए का पाकिस्तान, रशिया, चाइना इन देशों में कितने ज़्यादा वेस्टेड इंटरेस्ट है। तो आप ये सोल्यूशन समझो। पहली चीज़ कि रीज़न कुछ भी है, लेकिन इस वक्त के लिए आप ये क्लियर हो जाओ कि ये हायरार्की एग्जिस्ट करती है। सबसे ऊपर ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, उनके बहुत नीचे ये नेता लोग और उनके बहुत नीचे हम आम जनता, जो जिस दिन अगर जग गई तो ये हायरार्की पूरी पलट हो जाएगी। ये सारी जानकारियां जिस दिन जनता में फैलने लग जाएगी तो एक बहुत स्ट्रांग नैरेटिव क्रिएट होगा और असली इश्यूज तब पहली बार डिस्कस होना शुरू होंगे। असली डिस्कशन यही है और समाधान भी यही है कि सारी जानकारियां जो आपने इस वीडियो में सुनी है, ऊपर ए टू जेड सारी वीडियोस Team LifeStyle ने बना भी रखी है और एक ऑर्गेनाइज सोल्यूशन भी कंप्लीटली प्रिपेयर्ड है। उसका नाम है IMPH। आप IMPH नेटवर्क का हिस्सा हर हाल में बने। और अब आप मेरे नेक्स्ट दो वाक्य ध्यान से सुनिए। पहली चीज़, अगर आप इंटरनेशनल प्लान्स और ग्रेट रीसेट समझते हैं और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम क्या कर रहा है वो आपको समझ आने लगा है और उसकी थोड़ी भी जानकारी रखते हैं, तो आपको बस क्रीन लिखकर के आर ई ई एन ये लिखकर इस नंबर पर WhatsApp करना है, जिसके बाद आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो और आपको Team LifeStyle की लाइव ट्रेनिंग अटेंड करने के लिए फॉर्म दिया जाता है, जिसमें आपको बेहद ज़रूरी रिसर्च समझाई जाती है और जो इसका सोल्यूशन है IMPH, उसका पार्ट वन आपको समझाया जाता है। दूसरी ज़रूरी बात, बहुत सारे लोग पिछले डेढ़ साल से हर महीने रेगुलर वेबिनार्स अटेंड कर रहे हैं, जिससे एक बड़ा ग्रुप बन चुका है आज, जिनके बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिक्स हो चुके हैं और बहुत डीप नॉलेज हो चुकी है इन सारे एजेंडास की कि वर्ल्ड एलिट्स ह्यूमन सिविलाइजेशन को किस दिशा में ले जा रहे हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिस स्पीड से फैल रहा है, हमें भी उतनी ही स्पीड से IMPH सोल्यूशन की तरफ बढ़ना है। आप जल्द ही ट्रेनिंग अटेंड करें और सोल्यूशन का हिस्सा बने और आप लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग अटेंड करें, क्योंकि तभी वो सोल्यूशन प्रैक्टिकल है। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलते हैं और तब तक आप ये वीडियो ज़रूर देखें ताकि आप और गहराई से सारा गेम प्लान समझ सकें।